ये लीजिए नवरात्रों में हल्का फुल्का सुबह शाम के नाश्ते में खाने के लिए बनाए साबूदाने की खिचड़ी। और कितनी खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी बनी है तो देखते हैं कैसे बनती है साबूदाने की खिचड़ी। चलते हैं रसोई की तरफ़। Hi everyone, welcome back to my another video. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं नवरात्र चल रहे हैं। नवरात्र के अवसर पे कुछ खट्टा कुछ मीठा बनाने का जी करता है, तो आज हम बनाएँगे साबूदाने की खिचड़ी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड यमी बनती है। तो यहाँ पर मैंने साबूदाना ले लिया है। तो साबूदाना मैंने इस कटोरी से नाप कर डेढ़ कटोरी यानी वन एंड हाफ कटोरी नाप कर साबूदाना मैंने ले लिया था। और इसको मैंने साबूदाने के बिल्कुल बराबर पानी डालकर इसको भिगोने के, धोकर अच्छे से बराबर पानी डालकर इसको भिगोने के लिए रख दिया था। और ये तीन से चार घंटे बाद अच्छा सा फूल चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए काफ़ी अच्छा साबूदाना फूल चुका है। तो ये हमने साबूदाना एक तरफ कर देंगे। और यहाँ पर हमने ली हैं दो हरी मिर्ची, इसे लंबी लंबी पीसों में काट लिया है। थोड़ी सी मूंगफली के दाने, दो एक चम्मच करीब हरी मिर्च पिसी हुई, और यहाँ लगेगा हमें देसी घी। तो चलिए हम कढ़ाई गर्म करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी गैस पर। इसमें हम डाल देंगे देसी घी। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप जो व्रत में ऑयल खाते हैं वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच फुल भरकर देसी घी डाल दिया है। इसे गर्म होने के लिए कर देंगे। इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे मूंगफली की गिरियाँ, इनको हम भून लेंगे। मूंगफली भुन चुकी है और मैंने निकाल ली। अब मैं डाल दूँगी इसमें हरी मिर्ची। और ये जो हमने मिर्ची का पेस्ट था, इसमें अदरक और मिर्ची का पेस्ट था, उसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो मिर्च हमारी भुन चुकी है, इसमें हम डाल देंगे साबूदाना। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छा से हमारा खिला खिला साबूदाना निकला है। और इसको अच्छे से मिला लेंगे। नमक वन टीस्पून, या फिर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। अच्छे से हम इसको, हमने गैस हमने एकदम से लो टू मीडियम पर की हुई है, तेज़ नहीं करेंगे गैस को, धीमी धीमी आंच पर ही हमने इसको बनाना है। इसमें हम डाल देंगे लास्ट में नींबू का रस। तो यहाँ पर मैंने एक नींबू का रस लिया है। और ऊपर से डाल देंगे मूंगफली की गिरी।
लीजिए, हमारी तैयार है मूंगफली की साबूदाने की खिचड़ी और मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेती हूँ। लीजिए, हमारी खिचड़ी बनकर तैयार है और मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। तो ये देखिए, हमारी साबूदाने की खिचड़ी एकदम से तैयार है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी साबूदाने की खिचड़ी? अगर आपको पसंद आए तो आप भी इसे व्रत में ज़रूर यूज़ कीजिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होती है। तो फ्रेंड्स हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Bye bye, happy Navratri.